हमारे साथ AIMIM के अध्यक्ष असदुद्दीन ओवैसी साहब जुड़े हैं। सर, इस बार चुनावी मुद्दा रिजर्वेशन पर आकर अटका है। यहाँ पर एक तरफ आप कह रहे हैं कि चार परसेंट रिजर्वेशन जायज़ है, दूसरी तरफ S C, S T, OBC का रिजर्वेशन हटाया जाएगा अगर भारतीय जनता पार्टी सत्ता में आती है। तो इस पर केस भी हो गया है, तेलंगाना के मुख्यमंत्री पर यह चार्ज भी लग गया है, एक्यूज बनाया, नोटिस दी गई है, समन्स दिए गए उनको। इस पर क्या कहेंगे सर?
तेलंगाना की सरकार कमजोर सरकार है। सरकार में रहते हुए जब बीजेपी वाले इतना अनाप शनाप बक रहे हैं, उन पर भी केस बुक करो आप, क्यों नहीं कर रहे हैं? क्या कमजोर, कमजोरी का मजारा क्यों कर रही है यहाँ की तेलंगाना की सरकार? अब जहां तक रिजर्वेशन का मसला है, इनके जी कितने कैंडिडेट्स हैं। अच्छा, एक, एक आचार्य साहब ने क्या भाषण दिया जो नरेंद्र मोदी से मुलाकात की, आपके चैनल पे दिखाए कि जब धर्म सं-, संसद होगा उसमें रिजर्वेशन को हटा दिया जाएगा। हम कह रहे हैं ये तो सब नरेंद्र मोदी के चाहने वाले हैं ना। इन, अरे उनके, उन, अरे वो कह रहे हैं, उनके कई दो कैंडिडेट्स ने कह दिया कॉन्स्टिट्यूशन को बदला जाएगा, चार सौ लाइए।
क्लैरिफिकेशन दिया जा रहा है सर, ये गलत है।
हम कह रहे हैं, उनके कैंडिडेट्स कह रहे हैं ना, बीजेपी के, बीजेपी कैंडिडेट्स कह रहे हैं। तो बताइए इसमें कंट्रोवर्सी क्या है? हाँ, ये हो सकता है फ्रॉइडियन स्लिप हो सकता है, वो बोल रहे हैं।
सर, आपके ही पड़ोसी राज्य में आंध्र प्रदेश में एनडीए में जुड़ी हुई टीडीपी ये कह रही है कि चार परसेंट रिजर्वेशन मुसलमानों को मिलना चाहिए, फाइनेंशियली ये बैकवर्ड है और इनको देना चाहिए। चंद्रबाबू नायडू ने यह भी कहा कि उन्होंने एडवोकेट्स को हायर किया है मुस्लिम पक्ष की तरफ से चार परसेंट रिजर्वेशन को लेकर, जबकि वो एनडीए में शामिल है। तो इस पर क्या कहेंगे?
जो आदमी अपने ससुरे को धोखा दिया वो जनता को धोखा नहीं दे सकता। क्या बात कर रहे हैं आप? तो आं-, आंध्र प्रदेश में चंद्रबाबू नायडू सर झुका देंगे मोदी की चौखट पे और जो हुक्म होगा उसकी तामील करेंगे। जगन मोहन रेड्डी है जो रिजर्वेशन को बचा के रखेगा। जनसेना चंद्रबाबू नायडू आंध्र प्रदेश में मुस्लिम रिजर्वेशन को निकाल देंगे, क्योंकि इनकी बीजेपी क्या है, कुछ नहीं चलती। वो बोले, कॉन्ट्रडिक्ट करें मोदी के बयान को, अमित शाह के गलत बयान है, बोलिए ना, बकवास कर रहे हैं। हिम्मत है तो बोले, नायडू बोले, जनसेना बोले, एक्टर बोले, बोलिए आप आंध्र प्रदेश के मुसलमानों से कहिए कि हम नहीं, हम नहीं मानते मोदी की बात को, हम नहीं मानते अमित शाह की बात को। जगन तो खोर-, खुलकर कह रहा है ना कि मैं रिजर्वेशन रखूंगा। तो आंध्र प्रदेश की जनता से हमारी अपील ये है कि वहां पर एक स्टेट के प्रॉब्लम्स है बाइफर्केशन के बाद, और हम उम्मीद करते हैं कि दलित और अल्पसंख्यक समाज, मुसलमान, आदिवासी, सब कमजोर गरीब लोग जगन मोहन रेड्डी का साथ देंगे और ये जो आरएसएस का एजेंडा है उसको नाकाम करेंगे आंध्र प्रदेश में।
सर, आप, आप अपने आप को एक सेक्युलर लीडर बताते हैं, लेकिन हैदराबाद की राजनीति में विकास से हटकर मुद्दा जा रहा है बीफ और मस्जिद की तरफ तीर बाण के इशारे के आरोप को लेकर, तो तुष्टिकरण की राजनीति के आरोप लग रहे हैं आप पर भी, भारतीय जनता पार्टी पर भी, इस, इस पर क्या कहेंगे?
इतनी आप जो साथ चले हैं दस मिनट से हमारे साथ, क्या दिख रहे थे आप? रोड का काम हो रहा है, सीवर लाइन का काम हो रहा है, हो रहा है ना? ये कौन करा रहा है? नरेंद्र मोदी करा रहे हैं। हमारे एमएलए मजलिस करा रही है। कहाँ से आ रहे हैं आप लोग? पंद्रह मिनट से आते हैं ना आप लोग, दस पंद्रह मिनट से आते हैं। हाँ, सीसी रोड का काम देख रहे हैं आप, सीवरेज लाइन का काम देख रहे हैं।
लेकिन बीफ, बीफ शॉप पर आप रुककर आप उधर
ऐसा है, चेपिद्दी चेपिद्दी का शेरवा। हम ये बताना चाह रहे थे कि ये बीजेपी का असली चेहरा है। आप अलायना कंपनी से दस करोड़ रुपए लेते हैं तो बीफ जिंदाबाद की नहीं बोल रहे आप। जो दलित कथिक है और कुरैशी मुसलमान में है, उनका दूसरा कारोबार आते ही ना, वही करते हैं ना। आप जाके कि दोस्त दुकान में पूछिए, बारह तेरह घंटे काम करने के बाद चार सौ रुपये पांच सौ रुपये ले जाता हूं। आप उस दुकान के खिलाफ हैं, मगर कंपनी के खिलाफ नहीं है आप। ये हम बताना चाह रहे थे, हम उसमें कामयाब हो गए। और आप लोगों का भी शुक्रिया, आपने उसको लेके चले। आप बताइए, बोलिए मोदी जी को, बोलिए दस करोड़ मिले नहीं मिले। आज अमित शाह आ रहे, पूछ लीजिए जाकर आप, आपको अलाना से दस करोड़ कैसे लिया आप?
आपके ही इलाके में आज
अरे अरे आने दीजिए, इससे पहले भी आए थे बल्दिया के इलेक्शन में, म्यूनसिपल इलेक्शन में क्या हुआ था, राजमोहन जीत गया चौथी मर्तबा आए थे वो। अमित शाह आकर कैंपेन किए, योगी आके चार घंटे कैंप, कुछ नहीं होता है।
सर, prajwal revanna के मामले में आपने कुछ बयान किया है सर, इस पर क्या कहेंगे?
क्या, क्या कहना है उसमें, उस पर क्या कहना है? नरेंद्र मोदी को मालूम था कि वो ये सब गंदी हरकतें करता है, उसके बावजूद नरेंद्र मोदी ने जाकर उसके लिए कैंप जनसभा की, कैंपेन किया। अब नरेंद्र मोदी को जवाब देना पड़ेगा, आपने वोट मांगा नहीं मांगा उसके लिए। ये मत कहिए कि सस्पेंड कर दिए हमारे पार्टी का नेता, आपके पार्टी का नेता तो और बड़ी जिम्मेदारी आप पे है। ऐसा शख्स जिसने महिलाओं को कि क्या क्या गंदगी की, सत्तर साल की औरत से इसने गंदगी की। कहां गया नारी शक्ति, कहां गया थर्टी थ्री परसेंट रिजर्वेशन, मैं भाई हूं फुला हूं, बकवास है सब ये।
आपको सिर्फ सत्ता से मतलब है, ये सब चीजों से मतलब ही नहीं है आपको, नारी वारी नारी शक्ति से आपको।
सर आखिरी सवाल, कल आपने अपने बयान में कहा कि कांग्रेस पार्टी ने मैं ना महाराष्ट्र, राजस्थान, मध्य प्रदेश में कोई आ, मुस्लिम कैंडिडेट अनाउंस नहीं किया, जबकि फोर पॉइंट साढ़े चार फीसद रिप्रेजेंटेशन था, चौदह परसेंट रिजर्वेशन जो रिप्रेजेंटेशन आई मीन पॉपुलेशन मुसलमानों का है कंट्री में, तो यहाँ पर आपके खिलाफ एक मुस्लिम कैंडिडेट को ठहराया, तो इसको कैसे देखते हैं?
हमारे खिलाफ ही खड़ा करते हैं ना, हमारे खिलाफ खड़ा करते हैं। देख लिया ना आपने, महाराष्ट्र में 48 लोकसभा की सीटें हैं और महाविकास अघाड़ी, आजकल तो माशाल्लाह उद्धव ठाकरे भी होली काउ हो चुके हैं, सेकुलर हो चुके हैं वो, बावजूद इसके कि उन्होंने क्या-क्या भाषण दिया था बाबरी मस्जिद के बारे में। अब वहां पर आप एक भी मुसलमान टिकट नहीं दिए, सिवाय इम्तियाज जलील जो एमपी हैं वो लड़ रहे हैं। क्या मैसेज दे रहे हैं? और मैं, मैं ही नहीं बल्कि कांग्रेस के एक एक्स एमएलए ने कहा कि 1 करोड़ मुसलमान है महाराष्ट्र में और एक टिकट नहीं दिया जाता है। मैं नहीं कह रहा, उन्होंने कहा वो उनसे
सर आपके पास भी मौका था ठहराने का वहां पर मुस्लिम कैंडिडेट, महाराष्ट्र में जितने 48 सीट्स है।
कहां पे हम मौका नहीं छोड़ते ना, मौका है हमारे पास, खड़ा, खड़ा कर रहे हैं हम, खड़ा कर रहे हैं, बिल्कुल खड़ा कर रहे हैं, बिल्कुल खड़ा कर रहे हैं। अब देखते जाइए आप, झारखंड में भी खड़ा करेंगे, बिहार में भी अब मीटिंग होगी, खड़ा करेंगे, बिहार में करेंगे। बिहार में देखिए 9 यादवों को टिकट दे दिए आरजेडी ने, 17% मुसलमान, 14% यादव, 22 में 9 यादव और 2 मुसलमान। ये क्यों, ये क्या, ये, ये सोशल जस्टिस, सामाजिक न्याय है, हैं? कब तक आपको हम, आप, हम हमारे कंधों में बैठा के लेके जाएंगे? क्या फर्क है आप में बीजेपी में? कोई फर्क बत-, तो बताइए। हम सिर्फ वोट डालने वाले बनेंगे क्या? ये है इनका प्रॉब्लम।
धन्यवाद सर हमसे बातचीत करने के लिए। तो ये थे AIMIM के अध्यक्ष असदुद्दीन ओवैसी साहब। कैमरा पर्सन दामोदर के साथ अब्दुल बशीर, हैदराबाद।